जानेंगे भी वो T3 X5G को switch off कैसे करते हैं इस फोन के पारवटन से आप इस फोन को press and hold करोगे तो ये इस फोन का Google Assistant on हो जाता है पर फोन switch off नहीं हो पाता है अब switch off करने के लिए आपको दो option देखने को मिलते हैं एक तो यहाँ पर फोन का volume up button इसके साथ पारवटन आप एक साथ दबाईए तो switch off कर सकते हो दूसरे आपकी फोन की आप setting ये कर सकते हो जिसके लिए आप पारवटन से भी आप यहां पर switch off कर पाऊगे तो setting करने के लिए इस फोन की setting में जाकर इस तरह से स्क्रॉल करने पर मिलेगा आपको shortcut and accessibility जिस पर आपको क्लिक करना होगा प्लिक करने के प्रेशन होल पारवटन का feature मिलता है इस पर क्लिक करके आपको यहां पर select करना है और power menu के लिए set करना है अब long time power button से भी आप इस फोन को switch off करा सकते हो